अच्छा मैम आपने कहा आश्रम रोड का ये केस आपने बताया मैम कोई भी क्योंकि एहमदाबाद की बात करें तो एहमदाबाद बहुत बड़ा शहर है उसमें अगर किसी कोने में कहीं पर होता है उसमें अगर 10-15 मिनिट में किस तरह से पॉसिबल होता है पुले-PCR के लिए कि वो वहां तक पहुँच पाई सी इसमें ऐसा है कि अगर आप लोग एक सिंपल एग्जाम्पल देती हूँ कि अभी तो GPS सिस्टम है एक वाटसेप का भी बाद में आपको केस बता हूंगी लेकिन कमिक बड़ एज आपको क्वेशन है कि अभी लटसे के आपने फोन किया है अब बात नहीं कर पा रहे हो। तो अभिसली आपको आप बात नहीं कर पाँपा पा उल्गे सրफ एज पा नहीं दो घेल तो हम-लोकेशन मंगाएंगे इस लोकेशन हमें सेल साइट की मिलत्याई यह एदी इंडिए लोकेशन मिलती है च्याब मेंन आपको पहले भी बताया, कि हमारी PCR, पुलिस कंट्रोल रूम वैन, जिसे कहते है, 80 PCRs एमदाबाद में गुम रही है, तो हर एक एरिया में 2-3-3, जो में में 4 आय पर होती है, वहाँ पर खड़ी रहती है, पूरा एरिया उसको सकेन करना पड़ता है, तो इसलिए और अगर कई गंबिर जासे कि मैंने बता है, तो हम दो गाडिया एक साथ बेच देते ता कि कहीं कोई मिस्ना हो जावे या जितना जो जल्दी पहुंचे सही हमारे पास इंट्रास्ट्रक्टर पूरा इसका है और इसलिए हम अर्जन में अर्जन जितना भी जल्दी हो सके हम वह उसको बचाने चले जाते हैं क्योंकि मैंने बता है यह 1091 इमर्जन से सर्विस है अच्छा माम हमने हेल्प लाइन की भी बात कर रहे हैं लेकिन आप एक सोशल एक्टिविस्ट हैं तो सोसाइटी में लेडिस को खुद की भी कुछ जिम्मेदारियां रहती है यह नहीं के चलो 1091 नंबर हुआ मैं डायल कलूंगी मैं बचाऊंगो खुद को बचने के लिए करना चाहिए तो आप क्या सजेस्ट करेंगी क्या करना चाहिए क्योंकि अभी मुवीज के अगर हम बात करें तो मरदानी फिल्म आई है मैरी कॉम फिल्म आई है जिसमें कहीं हद तक यह बताया भी है कि अब यह टाइम आ गया है कि विमन को मजबूत होना पड़ेगा और अ तो उन फिल्म से इंस्पायर होके कई सारी लड़कियां कराटे सीख रही हैं, कई सारी लड़कियां बॉक्सिंग में जा रही हैं, कि इंस्पिरिशन मिला है, तो और लेडिस को क्या करना चाहिए, हमें कितनी हद तक अलट रहना होगा सबसे पहले तो जैसे आपने सही कहा, कि अरुम को तो बच्पन से पैरेंस से सिखा थे हिम्मत मर्दे तो मददे खुदा, यानि यह जो कहना कि अभी यह वो जमाना गया कि वो द्रोपदी वाला और बगवान कृष्णा आये थे न वो सब जमाना गया अपने को खुद को खु कि अगर लड़कियां लड़कों से कभी भी पाउरफुल हो सकते हैं क्योंकि यह सब तारा तमाश अगर आप देखोंगे न तो रेप का तमाशा देखो या आप यह जो छेडने का तमाशा देखो यह बेजिकल एक मेंटल गेम है अगर आप देखो फिजिकल तो बहुत अगर आप को जातीय सत्ताम नी होती यह क्योंकि आपका बॉस यह अपका कालीग आपको अपना पावर दिखाना चाता है अगर लेप कर देखो कैसे देखेट तो अगर हर इसापना निदिक से पावर केस्ट तो इसलिए इसलिह जब एज्डिया अगर वह वाला बुक्का करने वाला होता है वो अगर लेट से अगर आप उसकी आँख जाए कि अगर आपको छेडने के कोशिश कर रहा है आपके पीछे पड़ और अगर आप उसकी आखों से आखे मिला के देखोगे तो वो भाग जाएगा वो इसलिए डारेगा क्योंकि उसको पता है कि आज ये बहन अगर अपने कहीं जा अपने पीछे कुटा पड़ता है अपने भागते तो कुटा अपने पीछे वो डबल भागेगा क्योंकि उसको लगता है कि जैलो ये मुझे डर गया डर गया डर गया डर गया डर गया तो इसलिए सेम यही साइकोलोजी है कि अगर हमें डरना नहीं है हम बले अंदर से दगदग होता है वो अलग श्रुडिये बट हमें अपना रूप ऐसा बताने कि नहीं हम डरते नहीं हम उसका सामना कर सकते हैं अगर हमने यह ऐसे ऐसे हमारे बॉडी लेंग्विज अगर होती है तो इससे क्यों होता है कि सामने वाला 95% सामने ऐसे रिसर्च बता है थी कि 95% सामने वाला डर जाता है और इसी तरह आपको अपने आपको बचा के भाग जाना है आपको वापिस बोलती उसको मार के खड़ा नहीं रहना है क्योंकि आप जीत नहीं पाओ गये तो यह यह मेंटल स्रेंथ बहुत ही इंपोर्टन चीज़े और कॉंट बहु आपको चेड़ा करने में इसलिए सब पॉइंट अपने आपको बचा पाएंगे तीसरी इंपोर्टन पॉइंट के मानलो के आपने किसी और को भी एक्जाम्पल देरियो कि मानलो आप जा रहे और कोई-कोई बिचारी किसी लड़की को छेड रहा है तो मुझे एसे कहने है क जाएंगे लेकिन आपको वहां खडा रहेना और उस लड़की को सपोर्ट देना जरूरी है इसलिए अगर इतने भी पॉइंट करोगे तो हम बहुत सारे हम हमारे बैनों को बेटियों को माओ को भी बचा पाएंगे और भाई लोग क्योंकि मेरा हमेशा किना है कि ये लड़ अच्छा है और बुराई की है तो इसलिए अगर हम ये अच्छा ही के लिए खड़े रह जाएंगे तो आम शूर और लोग भी हमारे साथ खड़े रहेंगे और हमारी बैनों को हम खुद भी प्रोटेक्ट हो सेंगे हमारी बैनों को भी